रानो चिड़िया का बेटा कुकू और गोरी कौवी का बेटा जग्गू नदी पर बैठे हुए थे कि जग्गू कौवा कुकू से कहता है,
कुकू कुकू, चलो मेरी नानी माँ के जंगल जाते हैं। वहाँ आमों का बड़ा पेड़ है, हम वहाँ जाकर मीठे मीठे आम खाएँगे।
जग्गू, क्या आपको अपनी नानी माँ के जंगल के रास्ते का पता है?
मैं पिछली बार अपनी मम्मा के साथ ही गया था और मुझे अपनी नानी माँ के जंगल के रास्ते का अच्छे से याद है। चलो अब समय जाया ना करो, हम शाम होने से पहले पहले वापस लौट आएँगे।
फिर ऐसे जग्गू कौवा और कुकू अपने घर बताए बिना ही जग्गू की नानी माँ के जंगल की तरफ़ चल देते हैं।
उस नदी से आगे पहाड़ों वाला जंगल आएगा और फिर वहाँ से एक रास्ता जाता है मेरी नानी माँ के जंगल की तरफ़।
ऐसे उड़ते उड़ते वो दोनों पहाड़ों वाले जंगल में पहुँच जाते हैं। वो वहाँ जाकर एक पेड़ पर बैठ जाते हैं।
यहाँ के तो सब पेड़ एक जैसे ही लग रहे हैं, शायद उस तरफ़ जाना है हमें। नहीं नहीं, उस तरफ़, अब मुझे याद आ गया, हमें उस तरफ़ ही जाना है।
देखना जग्गू, कहीं हम रास्ता ना भूल जाएँ। क्या आपको अच्छे से विश्वास है कि उस दिशा में जाना है?
हाँ हाँ, वो बादल वहीं था जब हम पिछली बार गए थे।
फिर वो दोनों फिर से उड़ते हैं। अब तो वो थक भी गए थे, इसलिए अब वो ज़्यादा तेज नहीं उड़ रहे थे। शाम भी होने को थी, सूरज जल्दी से पेड़ में गायब हो रहा था। फिर वो एक घने जंगल में चले जाते हैं। वो फिर से वहाँ बैठ जाते हैं।
जग्गू, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि हम बहुत दूर निकल आए हैं। ये जगह तो मुझे बहुत डरावनी लग रही है। मैंने पहले कभी ये जगह नहीं देखी।
पहले तो जग्गू खामोश रहता है, फिर जग्गू रोने लग जाता है।
कुकू, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, हम कहाँ हैं? कुकू, हम खो गए हैं, यहाँ से तो हमें वापसी के रास्ते का भी नहीं पता चलेगा।
ये सुनना था कि कुकू भी ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाता है।
हमने बहुत बड़ी गलती की जो हम अकेले घर से निकले। हमें आना ही नहीं चाहिए था इस दिशा में।
पहले तो मुझे सब याद था, परंतु अब भूल गया।
ऐसे ही शाम भी हो जाती है। वो दोनों डरे हुए थे, वो तो रोए ही जा रहे थे।
ये कुकू न जाने कहाँ चला गया है, नदी पर भी नहीं है। वो तो सुबह नदी से पानी पीने आया था। अब मैं कहाँ जाऊँ, कहाँ देखूँ अपने बेटे को?
रानो चिड़िया ऐसे बैठी रो रही थी कि वहाँ गोरी कौवी भी आ जाती है।
रानो, जग्गू सुबह से गायब है और अब तो रात भी होने ही वाली है, अब तक नहीं लौटा। मैंने तो सारा जंगल देख लिया है।
गोरी बहन, मेरा कुकू भी नहीं है, वो भी सुबह ही निकला था घर से। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि वो दोनों इकट्ठे कहीं चले गए हैं।
इन बच्चों को कौन समझाए कि ऐसे अपने मम्मा पापा को बताए बिना घर से नहीं जाते।
गोरी बहन, अब चलें, हम कबूतर से पूछते हैं। कबूतर का घर जंगल के रास्ते में ही है, शायद उसने उन्हें देखा हो।
फिर गोरी कौवी और रानो चिड़िया कबूतर की तरफ जाते हैं। कुकू और जग्गू की रोने की आवाज सुनकर वहाँ एक बूढ़ी फाख्ता आ जाती है।
छोटे पक्षियों, आप क्यों रो रहे हो? और आप तो इस जंगल के भी नहीं हो।
आंटी, हम दोनों दोस्त हैं।
हम मेरी नानी माँ के जंगल आम खाने जा रहे थे कि रास्ता भूल गए और उड़ते उड़ते यहाँ तक पहुँच गए। बच्चों, इस जंगल में तो कोई भी कौवी नहीं रहती और इससे आगे भी गहरा सागर है। आप तो बहुत दूर निकल आए हो।
आंटी, हमने बड़ी गलती की। आंटी, हमने तो अपने घरों में भी नहीं बताया था।
आपके मम्मा पापा कितने परेशान होंगे। ऐसा कभी भी नहीं करते, हमेशा बड़ों को बता कर जाते हैं यहाँ भी जाना हो। इस जंगल में तो खतरनाक उल्लू रहते हैं, वो तो आप जैसे छोटे पक्षियों की खोज में रहते हैं।
आंटी, प्लीज हमें बचा लें, एक बार हमें बचा लें, हम फिर कभी अपने घर से बिना बताए नहीं निकलेंगे।
आप चुप कर जाओ और अब रात हो गई है, आप मेरे साथ मेरे घर चलें। सुबह मैं देखूंगी कि हमें क्या करना है।
ऐसे वो दोनों उस बूढ़ी नेक दिल फाख्ता के साथ चले जाते हैं।
आज सुबह मैंने देखा था कि जग्गू और कुकू दोनों ही पहाड़ों वाले जंगल की तरफ जा रहे थे। वो साथ ही गए हैं रानो चिड़िया।
गोरी बहन, अब हमें उन्हें ढूंढना होगा, हमें पहाड़ों वाले जंगल की तरफ जाना होगा।
रात बहुत ज्यादा है, कैसे करोगी आप ये सब? कबूतर भैया, एक माँ अपने बच्चों के लिए सब कर सकती है।
फिर रानो चिड़िया और गोरी कौवी वहाँ से उड़ती हैं। रात का अंधेरा बढ़ रहा था, परंतु चांद पूरा रोशन हो गया था। इस कारण उन्हें रास्ता देखने में ज्यादा दिक्कत ना थी। वो अपने बच्चों को देखती हुई उड़े जा रही थीं।
फिर वो एक पेड़ पर बैठ जाती हैं। वो अभी बैठी ही थी कि उन्हें किसी के रोने की आवाज़ सुनाई देती है।
मेरी जादुई छड़ी पानी में गिर गई है, अब मैं क्या करूँगी? मैं कैसे अपनी छड़ी को पानी से बाहर निकालूं?
चिड़िया और गोरी कौवी उस परी की आवाज़ सुनकर वहाँ आ जाती हैं।
ऐ सुंदर परी, आप क्यों दुखी हो? क्या हुआ है? चिड़िया, मेरी जादुई छड़ी पानी में गिर गई और आज पूनम की रात है और अगर छड़ी निकलते हुए मेरे पंख भीगे तो मैं जल जाऊंगी, क्योंकि हम परियों को पूनम की रात अपने पंख भीगने से बचाना होते हैं।
हम निकाल देते हैं सुंदर परी आपकी जादुई छड़ी आपको। ऐसा कहते हुए चिड़िया उस परी की जादुई छड़ी उसे पानी से बाहर निकाल देती है।
परी बहन जी, भीगने से आपके पंख क्यों जल जाते हैं?
ऐसा केवल पूनम की रात को ही होता है और आज पूनम की रात ही है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मेरी मदद की। क्या मैं भी आपकी कोई मदद कर सकती हूँ?
सुंदर परी, हमारे बच्चे कहीं खो गए हैं, हम तो ऐसी रात में अपने बच्चों को ढूंढ रही हैं।
सुबह से ही घर से निकले हुए हैं।
आप चिंता ना करें, मैं अभी अपने चांद में देखकर आपको बताती हूँ कि आपके बच्चे इस समय कहाँ हैं। चंदा चंदा तू तो सब देखे, कौन कहाँ है सब जाने। चिड़िया और कौवी के बच्चे खो गए हैं, जरा देखकर बताएं तो वो कहाँ हैं।
एक बच्चा चिड़िया का और एक बच्चा कौवे का रास्ता भूल गए थे। वो इस समय फाख्ता के घर में सुरक्षित हैं।
मुझे पता है कि बूढ़ी फाख्ता कहाँ रहती हैं, आप मेरे पीछे पीछे चलें।
ऐसे वो सुंदर परी चिड़िया और कौवी को साथ लेकर उड़ती हैं।
चिड़िया और कौवी, वो सामने जो घर है वही है बूढ़ी फाख्ता का। आप वहाँ जाकर अपने बच्चों को देखें।
सुंदर परी, आप बहुत अच्छी हैं।
और आप भी, क्योंकि कर भला सो हो भला।
ऐसा कहते हुए वो परी वहाँ से चली जाती है। फिर चिड़िया और कौवी उस घर की तरफ जाते हैं। कुकू और जग्गू तो रोते रोते सो गए थे। वो बूढ़ी फाख्ता भी अपने घर में सो रही थी कि दरवाजे पर दस्तक होती है।
ये इस समय कौन है? कौन कौन है बाहर?
मैं चिड़िया हूँ फाख्ता आंटी, क्या हमारे बच्चे आपके घर में हैं?
अपनी मम्मा की आवाज़ सुनकर कुकू जल्दी से उठ जाता है।
मम्मा, मम्मा, मेरी मम्मा, ये तो मेरी मम्मा की आवाज़ है।
फिर बूढ़ी फाख्ता दरवाजा खोलती है। कुकू और जग्गू तो अपनी अपनी मम्मा के गले लग जाते हैं। वो रोए जा रहे थे, वो डरे हुए थे।
अब चुप कर जाओ बेटा, ऐसा कभी नहीं करते। आप क्यों इतनी दूर चले आए? मम्मा, हम नानी माँ के जंगल जा रहे थे कि रास्ता भूल गए।
मम्मा, हमें माफ कर दें, हमारे कारण आप इतना दुखी हुई।
फाख्ता उन छोटे पक्षियों को अपनी मम्मा से मिलता देख बहुत खुश थी।
मुझे बहुत खुशी हुई चिड़िया और कौवे कि आप अपने बच्चों तक पहुंच गईं।
आप बहुत अच्छी हैं फाख्ता आंटी, आपने हमारे बच्चों की जान बचाई।
अब आप रात मेरे घर में ही गुजारें और सुबह वापस लौट जाना।
ऐसे वो सब खुशी खुशी वहीं सो जाते हैं। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि कहीं भी जाओ हमेशा अपने घर बताकर जाओ।
दूर किसी जंगल में पक्षी बहुत खुशी की ज़िंदगी गुजार रहे थे। सब पक्षी बहुत खुश थे क्योंकि जंगल में बहार का मौसम था और किसी भी पक्षी को दाना ढूंढने में कोई परेशानी ना होती। रानो चिड़िया भी उसी जंगल में रहती थी। वो एक दिन अपने बेटे के साथ दाना ढूंढ रही थी कि वहाँ एक तोता आ जाता है। चिड़िया बहन, कैसी हो? मैं ठीक हूँ तोते, आप सुनाओ, आपके जंगल के पक्षी कैसे हैं और आप भी ठीक हो?
हाँ चिड़िया, मैं ठीक हूँ, लेकिन मैं एक संदेश लेकर आया हूँ।
बताओ बताओ तोते भैया, क्या संदेश है?
हमारे जंगल में बारिशें बहुत ज़्यादा हुई हैं। कई दिन बारिश होने की वजह से हमारे जंगल में दाने की बहुत कमी हो गई है और बहुत सारे पक्षी भूख की वजह से मर गए हैं। और हमारे जंगल के राजा ने मुझे आपके पास भेजा है कि आप सब पक्षियों को बताओ कि कल बादल आपके जंगल की तरफ आ रहे हैं, इसलिए आप सब पक्षी दाना जमा कर लें।
लेकिन तोते भैया, इतने कम समय में हम कैसे करेंगे ये सब?
लेकिन रानो चिड़िया, आप सब पक्षियों को कुछ ना कुछ तो करना ही होगा, क्योंकि बारिश में दाना तो कहीं से भी नहीं मिलेगा।
और फिर ऐसे कहते हुए वो तोता वापस चला जाता है।
मम्मा, अब हमें समय ज़ाया नहीं करना चाहिए। हम जल्दी से कबूतर और मिट्ठू को भी बता देते हैं और हम सब मिलकर ज़्यादा से ज़्यादा दाना जमा कर लेते हैं।
हाँ हाँ कुकू, हम ऐसा ही करते हैं।
और फिर रानो चिड़िया और उसका बेटा कबूतर की तरफ चले जाते हैं।
जल्द ही वो कबूतर के पास पहुंच जाते हैं और रानो चिड़िया कबूतर को सारी बात बताती है।
रानो चिड़िया, तुम ज़्यादा परेशान ना हो, अभी काफ़ी समय है, हम शाम तक ढेर सारा भोजन इकट्ठा करेंगे।
कबूतर भैया, आप भोजन ढूंढने जाओ और मैं मिट्ठू को भी बताती हूँ।
और फिर रानो चिड़िया मिट्ठू तोते की तरफ चली जाती है।
और फिर ऐसे सब पक्षी जल्दी जल्दी से समय जाया किए बगैर अपना अपना भोजन इकट्ठा करने लग जाते हैं। कालू भैया, आपको नहीं बताया मिट्ठू ने? मैंने इससे कहा तो था कि जाते हुए आपको भी बता जाए कि बरसात आने वाली है, कल से बारिशें शुरू हो जाएंगी।
तो फिर क्या करें? क्यों इतना शोर मचाती फिर रही हो तुम?
गोरी, तुम गुस्सा ही कर गई। मैं ये कहने आई थी कि सब पक्षी भोजन इकट्ठा कर रहे हैं, आप भी समय का फ़ायदा उठाओ और जल्दी जल्दी से अपने घर में भोजन इकट्ठा कर लो। बरसात शुरू हो गई तो बहुत मुश्किल हो जाएगा।
रानो चिड़िया, आप जाओ और हम भी आते हैं आपके पीछे ही।
और फिर रानो चिड़िया वहाँ से चली जाती है।
गोरी, चले हम हम भी कुछ ना कुछ कर लेते हैं। ऐसा ना हो कि फिर इस दफा हमें बारिश में भूखे ही रहना पड़े।
तुम्हें अच्छे से पता है कि आज मेरी तैयारी है अपने मैके वाले जंगल जाने की और तुम भी मेरे साथ जाओगे। माँ जी ने कोई ज़रूरी बात करनी है मुझसे।
गोरी, पागल ना बनो, समय बहुत कम है, बरसात कल ही आने वाली है। हम फिर किसी दिन चले जाएंगे तुम्हारी माँ से मिलने।
ऐसा कभी नहीं होगा, गोरी अपना प्लान कभी नहीं बदल सकती। और भोजन की तो तुम चिंता ना करो, ये जो पक्षी इकट्ठे करते फिर रहे हैं उसी से ही चुरा लेंगे हम अपना हिस्सा। पहले कभी किया है हमने भोजन जमा, जो आज करेंगे। और फिर ऐसे कालू कौवा और गोरी कौवी दूसरे जंगल चले जाते हैं और फिर बाकी सब पक्षी सारा दिन दाना इकट्ठा करते हैं। रानो, कौवा जी नजर नहीं आ रहे, मैं बता तो आया था उन्हें। मैं भी गई थी उनकी तरफ तो, लेकिन तोते भैया तुम्हें तो पता है उस जोड़ी का एक नंबर के फ्राडिये हैं। कहते थे तुम चलो और हम तुम्हारे पीछे ही आ रहे हैं। अगर रानो इस दफा उन्होंने भोजन इकट्ठा ना किया तो फिर आप ना हमसे कहना, हम नहीं देंगे उन्हें मांगने पर दाना। वो हर बार ऐसा ही करते हैं, काम करते नहीं हैं और मांगने आ जाते हैं।
इन्हें कौन सा आता है कोई काम करना?
इन्हें तो बस एक ही काम आता है और वो है मांगना। चलो छोड़ो उन्हें, अगर आना होगा तो आ जाएंगे, हम क्यों अपना समय जाया करें। और फिर रानो चिड़िया और तोता फिर से अपने काम में लग जाते हैं। शाम के कौवा और गोरी कौवी भी अपने घर वापस लौट आते हैं। अगर बारिश शुरू हो गई तो हमने भी ठान ली है, इस दफा हम तुम्हें कुछ नहीं देंगे। जाओ जाओ मोटी चोंच वाले तोते, हम पहले कौन सा तुमसे मांग कर खाते हैं। बड़ा तूफान आने लगा है ना, जो हमें डरा रहे हो।
मम्मा, ये कालू कौवा तो कोई काम नहीं करता, लेकिन वो खाता कहाँ से है? आप तो हर समय कुछ ना कुछ करती रहती हो।
बेटा, ये कालू शुरू से ही ऐसा है और ऊपर से उसे पत्नी भी उससे दो हाथ आगे मिल गई है। हर समय किसी के भोजन पर ही नजर रखते हैं। वो दोनों माँ बेटा ऐसे बातें कर रहे होते हैं, बादल जोर से गरजता है और फिर साथ ही तेज बारिश शुरू हो जाती है।
मम्मा मम्मा, बारिश आ गई। मम्मा, मुझे बारिश बहुत अच्छी लगती है।
मेरे पास आ जाओ मेरे बच्चे, बारिश मुझे भी बहुत अच्छी लगती है। जब मैं छोटी सी थी तो मैं ऐसे मौसम में अपनी मम्मा से Kahaniya सुना करती थी।
मुझे भी सुनाओ ना मम्मा कोई कहानी।
और फिर रानो चिड़िया अपने बेटे को कहानी सुनाने लगती है और वो ऐसे ही बातें करते करते सो जाते हैं। सुबह हो गई थी, लेकिन बारिश और भी तेज थी। सब पक्षी अपने अपने घरों में बैठे बारिश का मजा ले रहे थे। ऐसे ही शाम हो जाती है, लेकिन बारिश थी कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी।
सुनो जी, अगर ज़्यादा गुस्से नहीं हो तो मुझे आपसे कुछ कहना है।
बोलो, लगता है भूख ज्यादा ही लग गई है।
कालू, बारिश तो सच में आ गई। मैंने सवेर से कुछ नहीं खाया, बहुत बर्दाश्त किया, लेकिन अब तो भूख से मेरा बुरा हाल हो रहा है। देखो कैसे मेरा ब्लड प्रेशर लो हो रहा है भूख के कारण।
क्या करूं अब तुम ही बताओ। मैंने तो कहा था तुम्हें कल कि भोजन ढूंढ लाते हैं, लेकिन तुम तो अपनी जिद की बहुत पक्की हो। अब ऐसे करो, तुम जाओ रानो चिड़िया के पास, मैं तो जाऊंगा नहीं और ना ही रानो चिड़िया मुझे कुछ देगी। तुम चली जाओ, शायद तुम्हें कुछ मिल जाए।
तो फिर जाऊं मैं?
देगी नहीं तो खाली तो लौटोगी ही, एक बार जाकर तो देखो।
और फिर ऐसे गोरी कौवी रानो चिड़िया की तरफ चली जाती है।
रानो, रानो, रात फिर से आ गई है। मैंने तो सोचा था कि बारिश रुक जाएगी शाम तक, लेकिन ऐसा नहीं हुआ।
अब भोजन चाहिए होगा तुम्हें। मैं तुम्हें ज़्यादा शर्मिंदा नहीं करूँगी, लेकिन इतना कहूँगी कि बस थोड़ी सी शर्म कर लिया करो, ज़्यादा ना सही तो।
रानो, वो तुम्हारे भाई के पेट में दर्द हो रहा था भूख के कारण, इसलिए आ गई मैं तो। अगर नहीं है तो चली जाती हूँ मैं।
और फिर रानो चिड़िया थोड़े से दाने गोरी को दे देती है। मेरे भाई को मेरा संदेश भी देना और कहना कि तोते और कबूतर को ना बताए कि मैंने फिर से उसकी मदद की है। वो बहुत गुस्से में है तुम दोनों पर।
मैं कह दूंगी।
और फिर गोरी कौवी वहां से भाग जाती है।
ये जो रानो की बच्ची है ना, चीज देती है लेकिन भाषण बहुत सुनाती है।
अब चुप करके खा लो, अगर ना देती तो फिर क्या कर लेती तुम उसका।
और फिर ऐसे वो दोनों थोड़ा थोड़ा दाना खाकर सो जाते हैं।
मम्मा, कल रात से बारिश हो रही है, अब तो पूरे जंगल में पानी ही पानी हो गया होगा।
हाँ बेटा, ऐसे मौसम में जो अनाज बारिश में भीग जाए वो भी खाने लायक नहीं रहता, इसलिए हमेशा बारिशों के लिए भोजन जमा रखो। जब भी बारिश होती थी तो मेरी माँ मुझे यही बात बताया करती थी।
मम्मा, ये क्या है?
बेटा, ये फंदा है, मैंने भोजन के पास लगा रखा है। ऐसे मौसम में चोर भी बहुत होते हैं, ऐसा ना हो कि हमारा भोजन ही कोई चुरा ले जाए।
ये ठीक किया आपने।
और वो ऐसे ही सो जाते हैं। दूसरा दिन भी ऐसे ही गुजर जाता है और कौवा और कौवी फिर से भूखे होते हैं।
गोरी, कितना भोजन पड़ा था रानो के घर में?
ढेर सारा, मैंने ढेर सारा भोजन देखा कल रानो के घर। कालू, अगर मेरी मानो तो आज रात सारा ही चुरा लाओ।
तुम्हें कैसे पता चला मैं ऐसा ही करने वाला हूँ?
हम दोनों का दिमाग एक जैसा ही है ना, इसलिए। और फिर जैसे ही रात गहरी होती है, कालू चुपके चुपके से रानो के घर की तरफ जाता है। वो खिड़की से देखता है कि रानो और उसका बेटा सोए हुए होते हैं। वो बहुत मुश्किल से खिड़की में से अंदर घुस जाता है और सीधा भोजन के पास जाता है। वो जैसे ही अपनी चोंच में भोजन उठाता है, उसकी गर्दन फंदे में फंस जाती है और साथ ही रानो चिड़िया की आंख भी खुल जाती है। कुकू की तो कालू को फंदे में फंसा देख हंसी ही नहीं रुक रही थी। <laughs> चुरा लो, चुरा लो, तुम जैसे चोरों का इलाज मैंने कर रखा है।
रानो बहन, एक बार माफ कर दो, फिर से ऐसा नहीं करूंगा। मेरा दम घुट रहा है, प्लीज मुझे बचा लो।
और फिर रानो उसे फंदे से निकालती है और उसे एक सिट्टा गंदम का देते हुए कहती है, कालू भैया जाकर गोरी से मरहम पट्टी लगवा लेना गर्दन पर। और वो माँ बेटा हंसने लगते हैं।